Hello guys welcome to the Aarohan Civil Service Institute तो गाइस आज हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे 26 February का The Hindu एडिटोरियल तो अच्छे आर्टिकल्स आए हैं, दो तीन डिस्कस करते हैं जल्दी से। एक्चुअली गाइस मैंने वीडियो पहले बना लिया था, उसको मैं अपलोड करने गया तो वो कैंसिल हो गया। तो दूसरी बार वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का आर्टिकल तो ये आर्टिकल जो इधर वाला है single party dominance democracy imperilled ये यहाँ पे पॉलिटिकल बेस्ड है बेसिकली ये हमारे कोई काम का नहीं है, इसको कट कर दीजिएगा। इसको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरा आर्टिकल हम देख रहे हैं वो है absurdity of anti defection law इसको हम पढ़ेंगे डिस्क्राइब करेंगे अच्छे से। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो गाइस पहले तो ये जान लो कि जो एंटी डिफेक्शन लॉ है, इसको लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी थी? इस लॉ को लाया गया 1985 में और टेंथ शेड्यूल के थ्रू इसको इंक्लूजन किया गया और इसको लाया गया थ्रू फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट तो ये आपके प्रीलिम्स व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये आपके लिए लाया गया है जो फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू टेंथ शेड्यूल एंड 1985 में इसको लाया गया है। तो थ्रू फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट इसको लाया गया है, ये आप याद रखिएगा, ये आर्टिकल में भी लिखा हुआ नहीं है आर्टिकल में लिखा है इसको थ्रू टेंथ शेड्यूल 1985 में लाया गया तो फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया, ये भी आप याद रखिएगा। तो this is important from the prelims view तो चलिए डिस्कस करते हैं ऐसे। The events in the Puducherry highlight अभी जानते हैं आप पुडुचेरी में गवर्नमेंट गिर गई। तो येट अगेन तो इसको पहले मैं आपको बता देता हूँ इसको लाया क्यों गया, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, फिर हम आर्टिकल शुरू करेंगे। तो इसको लाने की ज़रूरत क्या पड़ी गाइस, क्योंकि आप जानते हैं जैसे बहुत सारे एमपीज एमएलएस क्या करते थे कि जैसे ही वो मान लीजिए एक पार्टी से जीत गए तो वो जीतने के बाद या जीतने से पहले वो पार्टी बदलकर दूसरी पार्टी में चले जाते थे। तो ये बहुत बार होता था कि कोई एमएलए जीता एक पार्टी से और वो जीतने के बाद दूसरी पार्टी में चला गया। तो ये सबको रोकने के लिए 1985 में थ्रू फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट ये यहाँ पे लॉ लाया गया एंटी डिफेक्शन लॉ कि भाई कोई भी एमपी या एमएलए अपनी पार्टी से नहीं जा सकता या अपनी पार्टी के विरुद्ध नहीं जा सकता, अगर वो ऐसा करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये लॉ ये कहता था। तो अभी हम आर्टिकल शुरू करते हैं। The events in the Puducherry highlight yet again the absurdity of anti defection law. तो जो इवेंट हुए अभी पुडुचेरी में वो हमें बताते हैं कि हमें इस एंटी डिफेक्शन लॉ से अब्सर्डिटी का मतलब छुटकारा पाना, तो हमें इस लॉ से छुटकारा पा लेना चाहिए अभी जो है, क्योंकि इसकी कोई जरूरत नहीं है। क्योंकि अभी जो ये लॉ लाया गया था बेसिकली वो लाया गया था स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट के लिए कि कोई भी एमपी या एमएलए चेंज ना करे, सरकार ना गिरे। लेकिन अभी ये हो रहा है, मध्य प्रदेश में ये हुआ, अभी यहाँ पे पुडुचेरी में ये हुआ। तो in what now has become standard operating procedure, अभी ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बन चुका है कि several MLAs from the treasury benches resigned. बहुत सारे एमएलए यहाँ पे ट्रेजरी बेंच का मतलब क्या होता है गाइस, जो रूलिंग गवर्नमेंट है, जो भी गवर्नमेंट चल रही है उसको हम बोल देते हैं ट्रेजरी बेंच। तो बहुत सारे एमएलए क्या है ट्रेजरी बेंच से रिजाइन कर रहे हैं, lowering the numbers required for non no confidence motion to succeed. And lower जो नंबर चाहिए होता है सरकार बनाने के लिए उसको लो करते जा रहे हैं। This formula has been recently seen in the other states such as Madhya Pradesh and Karnataka. तो मध्य प्रदेश एंड कर्नाटका में ये फॉर्मूला देखा जा चुका है पहले ही अभी, तो अभी पुडुचेरी में ये देखा गया कर्नाटका में। एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया था टेंथ शेड्यूल में 1985 में to combat the evil of political defections. तो जो खरीद फरोख्त होती है एमपी एमएलए की एक पार्टी से दूसरी पार्टी में, उसको रोका जा सके, उसके उसका, उसका कॉम्बैट किया जा सके उसके साथ, उसके लिए ये लॉ को लाया गया था। The main purpose was to preserve the stability of government. The main purpose था कि स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट बनी रहे and insulate them from defections of legislators from the treasury benches. And जो स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट बनी रहे एंड जो खरीदो फरोख्त है उसको रोका जा सके। The law stated that any MP and MLA, अगर कोई भी एमपी या एमएलए डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा अगर वो अपनी पार्टी के विरुद्ध जाता है या अपनी पार्टी के कोई भी डायरेक्शन से डायरेक्शन को कॉन्ट्रेरी करता है या उसके विरुद्ध जाता है, उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो this provision was not limited to the confidence motion. ये प्रोविजन सिर्फ यहाँ पे एमपी या एमएलए तक की नहीं लगाए जा रहे थे, ये every bill and every other issue के ऊपर भी इसको लगाया जाता था। इसको even Rajya Sabha and legislative council के ऊपर भी इसको लगाया गया, जिनका स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट में कोई योगदान नहीं है, लेकिन उनके ऊपर भी इनको लगाया गया। तो यहाँ पे गाइस क्या कर रहे हैं जो ऑथर हैं यहाँ पे, वो क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज बता रहे हैं इस लॉ के कि भाई एमपी एमएलए के ऊपर तो इनको लगा दिया जाता है, लेकिन मान लीजिए कोई एमपी एमएलए मान लीजिए वो यहाँ पे गौर अपनी जो पार्टी है उसके विरुद्ध जाके वोट देना चाहता है, तो वो ऐसा नहीं कर पाएगा। अगर वो ऐसा करेगा तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, तो मजबूरन उस एमपी या एमएलए को गवर्नमेंट के हक में वोट करना पड़ेगा। लेकिन वो ऐसा करना, तो ऐसा जो है फ्रीडम, जो फ्रीडम छीन लेता है एमपी या एमएलए की, देर है यही लिख रहा है author, therefore an MP and MLA has no freedom to vote their judgement on any issue. तो एमपी एमएलए के पास कोई भी यहाँ पे जो है फ्रीडम नहीं रह जाएगी वोट करने की। They have to blindly follow the direction of party. उनको ब्लाइंडली जो है डायरेक्शन को फॉलो करने पड़ेगा जो पार्टी के द्वारा दी जा रही है। मान लीजिए अभी बीजेपी का कोई नेता है, वो यहाँ पे फॉर्म लॉस के हक में जाना चाहता है कि भाई फॉर्म लॉस को आप मत लगाइए, वो इसके हक में जाना चाहता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता according to anti defection law. अगर वो ऐसा करेगा तो उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा। तो ये इस लॉ की यहाँ पे डिसएडवांटेज हो गई कि भाई अगर कोई मान लीजिए सही नेता है, वो सही डिसीजन लेना चाहता है, उसकी पार्टी गलत डिसीजन ले रही है, लेकिन उसको ब्लाइंडली जो है उसके गलत डिसीजन को सपोर्ट करना पड़ेगा। ये यहाँ पे ऑथर इसकी डिसएडवांटेज बता रहे हैं। तो ये बात भी सही है एक, एक तरह से। तो लेकिन इसके ऊपर उन्होंने एक वो एडवाओ सॉरी एग्जाम्पल भी दी है ऑथर ने कि भाई यूएस में अभी आप जानते हैं ट्रंप जी का इम्पीचमेंट हुआ था, तो जब इम्पीचमेंट के बाद ये मामला सेनेट में गया उनको रिमूव करने के लिए, तो यहाँ पे जो ट्रंप की पार्टी के ही सात नेता थे, सात मेंबर थे, उन्होंने यहाँ पे ट्रंप के अगेंस्ट में वोट किया कि भाई इनको आप रिमूव कर दीजिए। लेकिन वो बात अलग है कि उनको रिमूव नहीं किया गया, उनके हक में आ गया ट्रंप के मामला, लेकिन जो सात उसके मेंबर थे पार्टी के, उन्होंने ट्रंप के अगेंस्ट वोट किया। तो ये वहाँ पे जो फ्रीडम है, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है।
इंडिया में ये ब्रोकन चेन इन इंडिया, ये यहाँ पे यही एग्जांपल डिस्कस की गई ऑथर के द्वारा जो मैंने आपको बता दी, तो आप पढ़ लीजिएगा इसे। एंड उसको बाद मैं आपको पढ़ाता हूँ। An important if an MP has no freedom to take decision on policy and legislative proposal, what would be the incentive to put in effort to understand the different policy choices? तो यहाँ पे राइटर क्या कह रहे हैं गाइस कि अगर एमपी को कोई फ्रीडम ही नहीं है डिसीजन लेने की, तो पार्लियामेंट में आप मान लीजिए पॉलिसी कोई ले आए, उसके बाद आप उसका डिस्कशन कर रहे हैं पॉलिटी पॉलिसी का कि भाई इसमें हम क्या क्या लेंगे और इसके क्या यहाँ पे आउटकम्स होंगे, आप उसको डिस्कशन कर रहे हैं, तो भाई अगर उस डिस्कशन का फायदा ही क्या अगर उस एमपी को एंड में जाकर वोट तो आपके हक में देना पड़ रहा है, तो उस डिस्कशन का क्या फायदा अगर उसको एंड में अपने फ्रीडम से वोट देने का ही फायदा नहीं हो रहा है। तो ये एक डिसएडवांटेज होगी एंटी डिफेक्शन लॉ की कि भाई यहाँ पे एमपी एमएलए को फ्रीडम नहीं है तो उसको हक में वोट करना पड़ेगा, तो ये सारी डिस्कशन करने का कोई फायदा नहीं रह गया, ठीक है। तो फिर आप सीधी पॉलिसी ले आओ। उसके बाद डॉक्टर अंबेडकर क्या कहते हैं, उनका डॉक्टर अंबेडकर जिन्होंने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, उनका कहना था, उन्होंने डिफरेंसेस बनाए थे, बताए थे different between the presidential and parliamentary form. तो उन्होंने कहा था कि भाई प्रेसिडेंशियल फॉर्म जो है उसकी स्टेबिलिटी हायर है, लेकिन जो, लेकिन जो प्रेसिडेंट होता है बेसिकली उसको फोर इयर्स के लिए अपॉइंट कर दिया जाता है और उसको यहाँ पे चेंज नहीं किया जाता अगर कोई आपके पास अच्छा कारण ना हो। तो वो यहाँ पे प्रेसिडेंट जो है कुछ भी कर सकता है चार साल में। इसके लिए उन्होंने कहा था कि भाई स्टेबिलिटी प्रेसिडेंशियल फॉर्म की अच्छी है, लेकिन जो अकाउंटेबिलिटी है वो यहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म की काफी अच्छी है, क्योंकि पार्लियामेंट में क्या होता है कि गवर्नमेंट को डेली यहाँ पे जो है जवाब देना पड़ता है जो प्रॉब्लम डिस्कस की जाती है। पार्लियामेंट में डिफरेंट डिफरेंट एमएलए होते हैं जो अपने अपने एरिया से चुनकर आए होते हैं, उनको यहाँ पे जवाब देना पड़ता है गवर्नमेंट को कि भाई अगर आप ये पॉलिसी लेकर आ रहे हो उसका लोगों के ऊपर ये इफेक्ट पड़ेगा, आप ऐसे क्यों कर रहे हो, जैसे कि अभी फार्म लॉज के अकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। यही यहाँ पे ऑथर कह रहा है, he said that presidential form has higher stability, जैसे कि मैंने आपको बताया, but lower accountability as the presidential is elected for four years and can not be removed. In the parliamentary form the government is accountable on a daily basis through questions and motions. यहाँ पे गवर्नमेंट जो है डेली बेसिस पे उसके क्वेश्चंस दिए जाते हैं, उनको बता पूछा जाता है कि भाई आप ये ला रहे हो तो लोगों के ऊपर ये इफेक्ट आ रहा है तो आप इसे क्यों ला रहे हो, ठीक है। And can not be can be removed any time. यहाँ पे उस गवर्नमेंट को कभी भी रिमूव किया जा सकता है अगर राज्यसभा में, सॉरी, अगर लोकसभा के मेंबर्स में उसके पास मेजोरिटी नहीं रहती तो उस गवर्नमेंट को कभी भी यहाँ पे रिमूव भी किया जा सकता है। The drafting committee believed that India needed a government that was accountable even at the cost of stability. तो जो ड्राफ्ट कमेटी है वो बताती है कि इंडिया को ऐसी गवर्नमेंट चाहिए वो जो जहाँ पे अकाउंटेबल हो, अगर स्टेबिलिटी थोड़ी बहुत कम भी हो जाएगी तो कोई बात नहीं है, लेकिन अकाउंटेबल हो। ये एंटी डिफेक्शन लॉ, जो ये एंटी डिफेक्शन लॉ है ये वीक करता है अकाउंटेबिलिटी ऑफ मैकेनिज्म को। तो ये यहाँ पे कहना है राइटर का। और एंड में राइटर क्या कहते हैं वो भी मैं बताता हूँ आपको।
तो एंड में राइटर का कहना है to sum up the anti defection law has been detrimental to the functioning of our legislatures deliberative bodies which hold the executive to account on the behalf of citizen. तो भाई जो एम एल एम चुनकर आते हैं डिफरेंट डिफरेंट गाँव से डिफरेंट डिफरेंट एरिया से डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से, उनको यहाँ पे क्या करना, वो अपने लोगों के द्वारा चुनकर आए हैं। अगर लोग उनको कहें कि, कि भाई आपको ये मुल्क को सपोर्ट नहीं करना है वहाँ पे जाके तो आपको सपोर्ट नहीं, लेकिन उनके पास वहाँ पे ना सपोर्ट करने का फ्रीडम ही नहीं है। अगर लोगों ने कह दिया कि नहीं सपोर्ट करना है तो लेकिन अगर वो एमपी वहाँ पे जाके बोलता है कि भाई मैं इसे सपोर्ट नहीं करूँगा तो उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा due to anti defection law. तो यहाँ पे जो है वो आदमी बोल नहीं सकता लोगों की जो चॉइस है उसके ऊपर भी, क्योंकि उसके ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ का प्रेशर है क्योंकि उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा अगर वो पार्टी के विरुद्ध गया तो। And it has turned them into fora to endorse the decision of government on bills and budget. तो इसके में इसमें क्या होता है कि मजबूरन जो है एमपीज एमएलए को गवर्नमेंट को सपोर्ट करना पड़ता है due to this law on bills and budgets. तो तो यहाँ पे जो है स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट बनी नहीं रहती। तो ऑथर का कहना है कि इस टेंथ शेड्यूल को यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन से रिपील कर देना चाहिए, क्योंकि इससे जो है एमपीज एमएलए अपनी जो है फ्रीडम से नहीं बोल सकते। तो ये यहाँ पे कहना है आर्टिकल में गाइस, इसे मैंने आपको पढ़ा दिया अच्छे से, बहुत अच्छा आर्टिकल था, पढ़िएगा आपकी एक बार। तो दूसरा आर्टिकल है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। Vaccine inequities, the government can consider vaccinating all those over 45 years of age. तो गाइस इसमें क्या हो रहा है, ओवरव्यू दे देता हूं आपको, पढ़ लीजिएगा आप, मैं आपको अच्छे से बता देता हूं इसमें हो क्या रहा है बेसिकली। तो इसमें क्या हो रहा है गाइस, तो गवर्नमेंट क्या कर रही है अभी, अब आप जानते हैं वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है, 16 जनवरी से हमारा फर्स्ट डोज दिया गया था, उसके बाद सेकंड डोज दिया जाना था। तो जैसे ही सेकंड डोज दिया जाने लगा, हुआ का कि भाई एक सर्वे कंडक्ट किया गया, उसमें क्या बताया गया कि अगर दो हेल्थ केयर वर्कर्स थे जिनको पहला डोज लगाया गया था, वो हेल्थ केयर वर्कर्स मान लीजिए 10 वर्कर्स पहला डोज लगवा के गए हैं, तो उनमें से सिर्फ एक ही वर्कर जो था वो जो सेकंड डोज लेने आ रहा था, उनमें से और कोई भी नहीं आ रहा था। जो लोग हैं या हेल्थ वर्कर्स हैं, जो, जो भी फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं बेसिकली, वो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वो यहाँ पे हेसिटेट हो रहे हैं वैक्सीन लगवाने में, क्योंकि वैक्सीन लगवाने के बाद हमने देखा है कि बहुत सारे लोग बीमार वगैरह भी हुए, ऐसे हमने खबरें भी देखी, जिसके कारण लोगों में ट्रस्ट नहीं आ रहा है कि भाई हम ये वैक्सीनेशन लगवाएँ। बेसिकली गाइस वैक्सीनेशन में होता क्या है, वैक्सीनेशन में वही जो है थोड़ा सा आपको वायरस डालकर ही आपके शरीर में दिया जाता है, जो थोड़ा बहुत उसमें जो है एंटीडोट होता है बेसिकली, उसमें थोड़ा बहुत वायरस भी होता है। तो उस वायरस को जब लगाया जाता है, जिसकी बॉडी तो ज़्यादा मजबूत है वो यहाँ पे बीमार नहीं होता, आदमी झेल जाता है। अगर कोई आदमी यहाँ पे कमजोर है तो वो बीमार हो जाता है, जिससे क्या होता है कि गवर्नमेंट को, जो लोगों को लगता है कि भाई इसमें कोई ना कोई दिक्कत है, तो जिसके कारण लोग इसे नहीं लगवाते हैं। तो अभी इस आर्टिकल में ऑथर क्या कह रहा है, तो गवर्नमेंट क्या कर रही है कि वो प्राइवेट सेक्टर्स को इंक्लूड करना चाहती है यहाँ पे कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम में प्राइवेट कंपनीज़ या प्राइवेट सेक्टर्स को इंक्लूड किया जाए ताकि इसको स्पीड अप किया जा सके। तो इसके कारण जो है प्राइवेट सेक्टर इंक्लूड किए जा रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि प्राइवेट सेक्टर आने से एफिशिएंसी वगैरह बढ़ेगी, स्पीड बढ़ेगी, क्योंकि इतनी बड़ी पॉपुलेशन है इंडिया की, अगर सिर्फ़ गवर्नमेंट ही इसे वैक्सीनेशन प्रोग्राम को चलाएगी तो यहाँ पे पॉसिबल नहीं होगा कि सारे लोगों को वैक्सीनेशन पहुँच जाए। तो प्राइवेट कंपनीज़ को इंक्लूड करना काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, इससे एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। लेकिन जो है भाई, लोग अगर वैक्सीन लगवाएँगे नहीं तो प्राइवेट कंपनीज़ क्या कर लेंगी, राइट? तो लोगों में जो है अवेयरनेस फैलाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि भाई लोग वैक्सीनेशन लगवाने आ सकें, जिसके कारण जो है उनके अवेयरनेस हो, उनको प्रोवाइड करवानी पड़ेगी उन्हें। अवेयरनेस हम कैसे प्रोवाइड करवा सकते हैं? यहाँ पे ऑथर ने क्या बोला है? ऑथर का कहना है कि भाई आपको डेटा रखना पड़ेगा लोगों के सामने। मान लीजिए आपने जो लोगों को यहाँ पे जो वैक्सीनेशन दी है, अगर कुछ लोग बीमार हुए भी हैं तो आपको बताना पड़ेगा कि भाई ये लोग बीमार हुए तो किस लिए बीमार हुए, और हमने ये लोगों को वैक्सीन लगाई, इन लोगों को कुछ नहीं हुआ। तो आपको भाई लोगों को डेटा देना पड़ेगा, लोगों को तभी विश्वास होगा आपके ऊपर, तभी वो वैक्सीन लगवाने आएँगे, नहीं तो कोई वैक्सीन लगवाने ही नहीं आएगा। आप जो कुछ मर्जी कर लीजिए, आपका देश कोरोना फ्री नहीं होगा। तो ये ऑथर का कहना था यहाँ पे कि भाई आपको डेटा रखना पड़ेगा, लोगों को विश्वास दिलाना पड़ेगा, तभी लोग वैक्सीन लगवाने आएँगे। और प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पे इसमें इंक्लूड करना काफी अच्छी बात है, जिससे वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है आपका तेज हो जाएगा। This is all about this article guys, पढ़िएगा इसे, अच्छा आर्टिकल है। आपको गाइस रीडिंग हैबिट जरूर डालनी चाहिए। अगर मैं ही आपको सब कुछ पढ़ा दूँगा तो आप क्या करेंगे? Reading habit is must in UPSC guys. तो should government regulate online platform, ये आर्टिकल आप पढ़ लीजिएगा, कुछ खास नहीं है। अगर आप नॉलेज के लिए पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। आप फ्रंट न्यूज थोड़े से डिस्कस कर देता हूं आपके साथ guys. Government to monitor OTT content, तो गवर्नमेंट अभी ओटीटी कंटेंट जो ओवर द टॉप हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं, बेसिकली नेटफ्लिक्स हो गया, जो प्राइम हो गया, अमेजॉन प्राइम, तो उसको अभी ये मॉनिटर करेंगे। तो इनका अभी क्या कहना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इन्होंने new digital media ethics code rules 2021 ले आए हैं ये। इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, अगर इनको कोई भी ऐसा कंटेंट लगता है जो कि यहाँ पे किसी भी धर्म की भावनाओं को ठेस पहुँचा रहा है, तो ये without any opportunity of hearing of that platform ये क्या कर सकते हैं, उस कंटेंट को हटा सकते हैं उस प्लेटफॉर्म से। तो यही यहाँ पे कहना है, if he is satisfied such orders can be released without giving an opportunity of hearing to the publishing platform. तो प्लेटफॉर्म को यहाँ पे कोई भी हियरिंग का मौका नहीं दिया जाएगा, उसके विदाउट ही यहाँ पे गवर्नमेंट का ऐसी इमरजेंसी पावर है कि वो उस कंटेंट को वहाँ से हटा सकते हैं। तो गाइस आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपका यहाँ पे इसके ऊपर क्या रिएक्शन है कि अगर गवर्नमेंट ऐसे करने लगेगी तो आपका क्या यहाँ पे इसके ऊपर विचार है, ये आप जरूर बताइएगा। तो next is same sex marriages will cause havoc, government tells high court. तो अभी भाई हाई कोर्ट ने ये रूल बनाया था सेम सेक्स मैरिज का, तो भाई इन्होंने सेंटर को कहा था कि आप इसके सभी यहाँ पे कोई रूल बनाइए, कैसे यहाँ पे इनकी शादी वगैरह होगी, कैसे इनके बच्चे वगैरह अडॉप्ट होंगे, ये यहाँ पे आप बताइए हमें। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे हाई कोर्ट को बताया है कि भाई अगर आप सेम ही रूल इनके ऊपर लगाएँगे, जैसे कि एक लड़की और एक लड़के की शादी में होता है, सेम रूल आप इसके लिए लगाएँगे तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो इससे क्या भूचाल आ जाएगा, इससे जो है काफ़ी डिस्टर्बेंस होगी। तो गवर्नमेंट ने कहना कहा है ना हाई कोर्ट को, अगर आपने सेम सेक्स मैरिज अलाउ किया है तो आपको भाई इनके लिए डिफरेंट रूल बनाने पड़ेंगे, क्योंकि जो पिछले वाले रूल बने हुए हैं उनमें क्या होता है कि एक लड़की और एक लड़के की शादी के रूल बने हुए हैं, ऐसी कोई भी रूल पीछे नहीं बने हुए, इनके लिए आपको नए रूल बनाने चाहिए। तो ये यहाँ पे कहना है गवर्नमेंट का हाई कोर्ट को। तो ये आप याद रखिएगा। इसके बाद थोड़े से न्यूज़ गाइस उसके ऊपर हैं, एट्थ पेज के ऊपर एक अच्छी न्यूज़ है, उनको डिस्कस करूँगा आपके साथ। तो पोइट अभी विष्णु नारायण नंबूदरी ये भी पास अवे हो गए एटी वन ईयर की एज में, इनकी काफ़ी पोइम आपने सुनी होगी। तो नेक्स्ट जो आर्टिकल आ रहा है वो आ रहा है INCOIS to go for aerial mapping of ocean floor. INCOIS की फुल फॉर्म है Indian National Centre for Ocean Information Services. इन्होंने अभी यहाँ पे NRCS National Remote Sensing Centre के साथ मिलकर यहाँ पे एरियल मैपिंग शुरू किया है ओशन फ्लोर जो कि है यहाँ पे अंडमान एंड लक्षद्वीप आइसलैंड में। तो जो ये स्टडी करते हैं बेसिकली यहाँ पे ओशन फ्लोर्स की, इसको हम बोलते हैं बैथीमेट्रिक स्टडी। तो इसे आप याद रखिएगा, प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन जाते हैं ऐसे, तो कई बार ऐसे सिंपल क्वेश्चन भी बन जाते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट, तो आप पढ़ते नहीं हैं उनको, लेकिन वो क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसे याद रखिएगा। So that's all for today guys. आज काफ़ी अच्छे आर्टिकल आए, हमने डिस्कस किए। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। Thank you guys.